जिला ब्लास्पूर की सबसे यूची पहाड़ी परस्तित पंदला पंचायत के को गाम में निर्मत हो रहे देश के पहले हाईडरो इंजिनेरिंग कॉलेज का कार्या प्रेक्टी पर है जिला प्लास्पूर के सबसे उंची पहाड़ी परस्तित बंदला पंचायत के को गाम में निर्मित हो रहे देश के पहले हाईडरो इंजिनेरिंग कॉलेज का कार्य प्रति पर है गोरतलब है कि वर्ष 2008-2009 में ततकालीन केंद्री उर्जा मंत्री सुशिल कुमार शिंदेव ततकालीन प्रदेश के मुखे मंत्री प्रेम कुमार धुमल ने सिलानियाश किया था लेकिन धनाभाव के चलते निर्मानकारे अधर में लेटख किया था हाईडरो इंजिनेरिंग कॉलेज के निर्मानकारे के प्रति चिन्नाई की नीजी कमपणी PS के को सरकार ने अधिकरित किया है निर्मान के लिए अधिकरित कमपणी के अधिकारियों ने अनुपचारिक तोर पर जानकारी देते हुए बताया कि हाइड्रो इंजिनीरिंग कॉलेज के भवन का निर्मान कारी दो बर्शों की इसमय अब्धी म बन कर तयार हो जाएगा विशेश बात ये है कि ये कॉलेज देश का सथ से पहला हाइड्रो इंजिनीरिंग है इस कॉलेज में देश बिदेश के बच्चे हाइड्रो इंजिनीरिंग के शिक्षा का अधियन करेंगे इस कॉलेज के बनने से स्थानिय ग्राम पंचायत बंदल परेटन चे जोडने की भी स्थानी जनता का सरकार से आगरे हैं। बंदला पहाडी परागलाइडिंग की उडान भरने के प्रती बिख्यता है। लेकिन सरकार की उपेक्षा के चलते परेटन चुनने के बराबर हैं। हमारे ग्राम पंचैत बंदला में एक बहुत बड़ा संस्थाम जो कि हाइड्रो इजिनर कॉलेज बढ़ने जा रहा है। इसका काम यूद स्तर्थ पे चला हुआ है और इसके बढ़ने से ग्राम पंचैत बंदला की तकदीर बदली जाएगी। करें देश बिदेश से बच्चे आपर पढने आएंगे। यहां जो अच्छी सीख ग्राइन करके बच्चे जो है अपना जो हमारे बंदला में जो यहांसे पराक लाइनिग होती है और इसको जो आच्छा बिख्षिक किया जाए ताकि यहांसे आने वाले जो आड़े पराक यह लोगो निमान किया गया, जुका निमान किया गया, जुका लोगे, है।